तो जो काज़ नहीं दुखाएंगे क्या वो बंगलादेश जाएंगे चुनावी मुझता होगा दिखे एनार्सी होगा जिसका नाम एनार्सी में नहीं आएगा उनको हमने बंगलादेश तक ठकका मार मार के हमको भगाना परेगा यही हमारा नीटी होगा पहले सब लोगों को अपना पक्स राखने का सुभिधा मिलेगा कानूनन पूरा जतना भी प्रोसेस कहना है सब प्रोसेस किया जाएगा अंग में अगर आप अपने आपको प्रूवद नहीं कर सकते हो कि मैं भारत का नागरिक हूँ तो आपको कानून का रास्ता से ही हम ठक्का मार मार के बंगलाडेश भेज़ दोगाए असाम में देखिए असाम में हमारा एक पॉसेस कंप्लीब हो शुका है सोधा लाख लोगों को हमने आइडेंटिफाई किया हूँ अभी हम सुप्रीम कोर्ट से और रिक्वेस किया हो कि हमको और एक बार करने दीजी सिमान में हमको और 20% सेंपल से करने दीजी पहरा सरण में हमने सोधा लाख लोगों को आइडेंटिफाई किया जो पठम दिश्ती म अगर सुप्रीन कोर्ट से हमें दूसरा रिवीजन का उनुमति मिल जाते हैं तो वो सेंखा और बाहेगा अभी तक जो सेंखा हुआ है पहला सरन का एनर्सी से यह लगबहुत सोधा लाख और पुन्हाय लाख का बीच में है एक बड़ा इंप्रेटिन सवाल है जैसे आप देमिग्राफिक चेंज की बात कर रहे हैं यानि बंगलादेश वहंगिया के लोग यहां पर रहां दिवासी सेंटा भैट रही है तो जो बंगलादेशी है जो वोतर लिस्ट में है उनको कैसे रहते हैं तो प्रुटा लिस्ट मे में आपका नाम जार्खन में है यह बंदा का यहां नाम सेमे नाम है सेमे नहीं था सोधा में है Standing पहले आप कहा था अगर वो पता देते हैं कि पहले मेरा नाम बिहार में था पहले मेरा नाम बेंगोल में था पहले मेरा नाम असाम में था मेरा नाम देली में था तब ठीक है तोई अपत्ति नहीं है लेकिन अगर दिखा नहीं सकता है कि पहले हमारा नाम कहा है तब तो तथन दिश्टी में आपका उपन संदी जाएगा ही जाएगा फिर आपको ट्राइगुनेल का सामने प्रूव करना है कि भाई आप जारखान आने का पहले आप कहा थे तो यह बहुत साइंटिफिक प्रोसेस है और यह प्रोसेस को सुप्रीम कोट मुहर लगा के रखा हुआ है इसमें किसी का तस्में होते है और जैसे जो भी नया लोग भुटा लिस्ट में आया है खाली ओही लोगों को जाज किया जाएगा जो जारखान का आदी बासी है मुल बासी है उनको जाज भी नहीं किया जाएगा किस centralized उनका नाम लिज में परीबार का नाम पेहला बार भोटर लिज में आते हим जो बैट्टी का नाम पहला बार भोटाल इसमें आते हैं और उनका उमर उथारा नहीं है उनका उमर 30 साल है, 25 साल है, 70 साल है उनको पूशा जाता है कि आप कृपा करके बताईए कि आप पहले कहा थें तो यह परी scientific process है और आप बैटना मुझे को बताईए मैंने ओ दिन अभी हिंदु लोग कॉंटेज भी करने के लिए दरता है, आभी बासी लोग भी कॉंटेज नहीं करता है, पूशने से बोलते हैं ने सेंखा परीवर्टन हो गया, भाई कैसे परीवर्टन हो गया, यह तो कोई तो बताना परेगा ना, तो यह हाई कोट जेमें सरकार को पू अगर समिक्सा निकालेगा जंगनाना, अधिवासी का सेंखा और कम होगा, तो इसलिए जेमें को घुस पेठियों का समय स्या से भागना नहीं चाहिए, आप घुस पेठियों का भोटों का लालस में, अगर आप लाजनिती करेगा, जार्खान का अधिवासी और मुल बासिय का कभी भी अच्छा नहीं होगा, हम लोग माइनोरिटी बनते जाओंगे